विज्ञान विषय में एक पाठ है जीवों की संरचना। उसको जब हमारे शिक्षक बच्चों को पढ़ाते हैं तो उसको पढ़ाने में काफी दिक्कतें आती है और बच्चे उसको स्पष्ट रूप से नहीं समझ पाते। उसी को बच्चे किस प्रकार रुचिपूर्ण ढंग से पढ़े और शिक्षक उसको पढ़ा सके, इसी पर चर्चा करने के लिए आज हम लोग एकत्रित हुए हैं। हमारे साथ है प्राथमिक विद्यालय शिवरी से शिल्पा सिंह और प्राथमिक विद्यालय रहमत नगर से सत्यप्रकाश पांडे। तो शिल्पा, आप अपने विद्यालय में बच्चों को जब पढ़ाती हैं तो क्या चीज स्पष्ट नहीं कर पाते हैं?
जी मैडम, जब हम बच्चों को जीवों का संगठन पढ़ाते हैं तो उसमें एक भाग आता है ऊतक।
जी।
और ऊतक में हम त्वचीय ऊतक और संवहन ऊतक बता देते हैं, बच्चे अच्छे से समझ भी लेते हैं।
जी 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 है।
और जब हम भरण ऊतक पर आते हैं तो उनमें कितने प्रकार के होते हैं, उनकी संरचना कैसी होती है, ये बच्चे अच्छे से समझ नहीं पाते।
जी। जी। बच्चों को ऊतक के विषय में बताते हैं, वो तो जानते हैं कि कोशिका से ही मिलकर ऊतक बनते हैं। ऊतक भी कई प्रकार के हैं। हम जो भरण ऊतक के बारे में आप पूछ रहे हैं वो ठीक पूछ रही हैं कि भरण ऊतक को कैसे हम समझाएं। भरण ऊतक को जब हम समझाते हैं तो सबसे पहले उनके हम उनके प्रकार बताते हैं कि वो तीन प्रकार के हैं। जैसे कि आपने बच्चों को बताया कि पहला प्रकार है उनका मृदु ऊतक या पैरेन्काइमा, दूसरा है स्थूल ऊतक या कॉलेनकाइमा, तीसरा है दृढ़ ऊतक या स्क्लेरेन्काइमा। तीनों ऊतकों को हिंदी में हमने बताया, फिर अंग्रेजी में भी बच्चों को बताते हैं।
जी मैडम, अंग्रेजी में भी बताने से उनको आगे कक्षा में फिर परेशानी नहीं होती है।
जी हाँ, कि मृदु ऊतक, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा मतलब स्थूल कोण ऊतक, और तीसरा है स्क्लेरेन्काइमा या
स्थूल कोण ऊतक,
दृढ़ ऊतक।
दृढ़ ऊतक।
ऊतक।
मैम बच्चों को हम किस तरह समझाएँ अच्छे तरीके से कि उनके मस्तिष्क में जो उसका चित्रण है वो कायदे से स्पष्ट हो जाए बच्चों को।
जी जी। हाँ, कि प्रकार तो वो बच्चे याद कर लेते हैं लेकिन वो चित्र या उनकी संरचना स्पष्ट नहीं कर पाते। इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप चार्ट पेपर पर उनका चित्र बनाएं, उनकी लेबलिंग करें, नाम लिखें और बच्चों को वो चित्र अवश्य दिखाएं। जैसे कि ये हम चित्र देख रहे हैं मृदोतक का, मृदुतक या पैरेन्काइमा। इस चित्र में आप देख रहे हैं कि ये जो कोशिकाएं हैं ये किस प्रकार से दिखाई पड़ रही हैं। बच्चों से ही आप पूछेंगे तो बच्चे स्वयं बताएंगे।
जी।
जी मैम, बच्चे बताएँगे कि ये अंडाकार है, गोल है।
जी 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 हाँ,
गोल।
जी।
इस इनके बीच में कुछ स्थान खाली है।
अंडाकार, कुछ स्थान खाली है। अब जी।
मैम जो ये खाली स्थान है इनको हम जब बच्चों से पूछेंगे तो वो बच्चे कुछ सही ढंग से नहीं बता पाएँगे तो इनको हम बच्चों को किस तरह स्पष्ट कराएँ इसको?
हाँ, तो इनका हाँ, आप इनको बताएंगे कि ये जो दोनों कोशिकाओं या सभी कोशिकाओं के बीच में खुल कुछ खाली स्थान है, इनको हम अंतराकोशी स्थान कहते हैं।
तान कहते हैं।
जी।
और बच्चों से आप दोबारा भी पूछवा लें कि ये जो खाली स्थान है इनको हम क्या कहेंगे, वो बोलकर इसको समझ सकते हैं।
हम्म।
आप देखें इसमें चित्र में एक जगह केंद्रक लिखा हुआ है,
जी मैडम।
जी।
तो ये जो हमारे मृदु ऊतक हैं इनमें केंद्रक पाया जाता है।
जी मैडम, बच्चों को पहले से पता है कि जिन कोशिकाओं में केंद्रक रहता है
ताकि
जी जी, सक्रिय कोशिकाएँ बच्चे
वो सक्रिय कोशिकाएँ होती हैं। ये पिछली कक्षाओं में बच्चे जान चुके हैं,
बच्चे पढ़ चुके हैं।
पढ़ चुके हैं, तो हमें उनको बताना है कि यदि ये केंद्रक है और ये सक्रिय कोशिकाएं हैं तो ये मृदु ऊतक का एक विशेष गुण है। इसमें और एक चीज आप देख रहे हैं कि इनमें कुछ जमा हुआ है, ऐसा लग रहा है कि कोशिकाओं के अंदर कुछ जमा है, तो ये भोज्य पदार्थ को संचित करते हैं।
जी। ये जो भोज्य पदार्थ है ये किस रूप में संचित होता है इसमें?
ये हाँ बिल्कुल सही है कि भोज्य पदार्थ किस रूप में है, तो ये वसा है, प्रोटीन है, मंड है, इस रूप में ये भोज्य पदार्थ संचित है। बच्चों से आप मृदुऊतक का चित्र बनवा लें, केंद्रक और इस तरह से उनके नाम लिखवा दें, तो बच्चे इस चीज को जब स्वयं चित्र बनाकर देखेंगे तो उसको पूर्ण तरह से
तो अच्छी तरह के स्पष्ट हो जाएगा।
समझ सकेंगे।
स्पष्ट कर सकें। इसके बाद हमारा दूसरा है,
जी मैडम, इसमें ये मृदु ऊतक है तो इससे इनको स्पष्ट हो रहा है कि ये कोमल उस भागों में पाए जाते हैं।
भागों पर ये पाए जाते हैं।
बच्चे ये पूछते हैं कि ये मृदु ऊतक कहाँ, कौन से भाग में पाया जाता है, ये कौन से भाग होते हैं?
बिल्कुल सही कि ये हम लोगों ने बताया कि हाँ इनकी कोशिकाएं पतली है, देखने में कैसी हैं, लेकिन ये कहाँ पाए जाते हैं, ये बहुत सही प्रश्न है। चूंकि ये मृदु है, कोमल है, तो ये पौधे के उन भागों पर पाए जाते हैं जो कोमल है, जैसे पत्तियां हैं, कोपले हैं,
कोमल है, जैसे पत्ती।
कोपले तुरंत नष्ट हो जाते हैं।
जिनको छूने से ही वो टूट जाते हैं। जी हाँ। और एक इसमें और विशेष गुण है कि ये यांत्रिक सहारा नहीं प्रदान कर पाती, ये मजबूती नहीं देती है, इसीलिए ये कोमल भागों पर पाए जाते हैं।
जी।
और बच्चों के जो इनके विशेष गुण हैं वो हम एक एक करके उनको लिखवा देते हैं।
जी बता देंगे
जैसे ये हमने लिखा कोशिकाएं पतली भित्ति युक्त होती हैं, कोशिकाओं के अंतराकोशिकीय स्थान खाली होते हैं, उनमें कुछ भरा नहीं है, वो खाली है। कोशिकाएं सक्रिय होती हैं और ये जी हाँ बिल्कुल आप उनको स्पष्ट करें, उनको पहले
कोशिकाएं सक्रिय क्यों होती, मतलब इसमें केंद्रक पाया जाता है, बच्चों को स्पष्ट करा देंगे।
कि जिनमें जिनमें केंद्रक होता है वो सक्रिय होती है और
हाँ वो
हाँ जीवित,
जीवित होती है।
जीवित होती है और कोशिकाएं कमजोर होती हैं, यांत्रिक सहारा नहीं प्रदान कर सकती, इसीलिए ये ऐसे स्थानों पर पाई जाती हैं जैसे पत्तियां हैं, कोपले हैं, जो पौधे का कमजोर भाग है।
जी
जी मैडम,
उसके बाद हमारा दूसरा,
इससे ये मैडम ये मृदु ऊतक बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया बच्चों के सामने,
हाँ बच्चों को बिल्कुल स्पष्ट हो
स्पष्ट हो जाएगा
स्पष्ट हो गया है।
जाएगा।
जी
जी हाँ, उनकी जी हाँ संरचना कैसी है, हाँ, और बच्चों को उनके खाली स्थान बिल्कुल खाली है, जो अंतराकोशिकीय स्थान है वो खाली।
कि मृदुतक क्या है, वो कैसे ही। हम्म।
वो खाली है।
दूसरा हमारा ऊतक है स्थूल कोण ऊतक। आप इसका भी चित्र बच्चों को दिखाएं। जैसा कि आप देख रहे हैं कोशिकाओं के बीच में बच्चे भी देखकर आपको बताएँगे कि कोशिकाओं के बीच में कोई भी खाली स्थान नहीं है।
नहीं है।
तो बच्चे ये पहले से ही अंतर समझ जाएँगे कि मृदु ऊतक और स्थूल कोण ऊतक में मृद जी।
ये जो इनकी कोशिका भित्ति है वो हल्की मोटी दिख दिख रही है जो हल्की सी, उसको कैसे हम स्पष्ट करेंगे?
हाँ हाँ। ये जी जी। तो जो ये मोटी सी दिख रही है कोशिका भित्ति, ये इसमें सेल्यूलोज और पैक्टिन है। ये उनको हम बता देंगे कि ये जो मोटा दिख रहा है जिसके कारण इनको हमने स्थूल कोण ऊतक, जैसे स्थूल काय शब्द है उसी से ये स्थूल कोण ऊतक है।
जी मैडम, वो कोशिका भित्ति के किनारे से जब वो पैक्टिन और सेलुलोज जमा हो जाता है तो वो थोड़ा मोटा हो जाता है, इसलिए इसका हमने ये नाम स्थूल कोण ऊतक है।
जी जी जी। जी तो बच्चों को ये बिल्कुल बताएँ, चूँकि ये जमा हो गया है और उसके बीच में कोई खाली स्थान नहीं है, इसीलिए इसका नाम स्थूल कोण ऊतक है। और
जो मैम ये पैक्टिन और सेलुलोज जो जमा है को, कोशिका भित्ति के पास, ये किस रूप में जमा है? एक रासायनिक पदार्थ है या भोज्य पदार्थ है?
हाँ बिल्कुल सही प्रश्न है, क्योंकि हमारे छोटे बच्चे ये नहीं समझ पाते हैं कि अगर ये जमा है तो हम ये कहते हैं कि मृदु ऊतक में भोज्य पदार्थ ज्यादा जमा है, जबकि स्थूल कोण ऊतक में भोज्य पदार्थ कम जमा हो पाता है। तो जो भी ये जमा वाली चीज है ये क्या है?
हम्म, रासायनिक
जैसे वसा, प्रोटीन और मंड, ये हमारे भोज्य पदार्थ हैं, जबकि पैक्टिन और हमारा सेलुलोज ये
जी।
सेलुलोज है।
रास नहीं है, रासायनिक पदार्थ है।
भोज्य पदार्थ में नहीं, ये रासायनिक पदार्थ है। तो बच्चों को बिल्कुल स्पष्ट करिए आप कि ये भोज्य पदार्थ अलग है और ये रासायनिक पदार्थ है, इसलिए हम ये कहते हैं कि इसमें भोज्य पदार्थ कम जमा होते हैं।
जी।
इस पे भी देखिए, आप देख रहे हैं, बच्चे भी देख बताएँगे आपको, ये है केंद्रक,
इनका जी।
जी, इसका मतलब है ये कि सक्रिय
ये भी
ये
कोशिकाएँ हैं,
सक्रिय होगा।
तो ये चीज आप बिल्कुल
ये तो बता ही देंगे बच्चे।
मैम इनका जो आकार है वो किस तरीके से बच्चों को मतलब बताएँ?
हाँ आकार से ही हम देख रहे हैं, ये इनकी कोशिकाएँ हैं, ये भी गोल है, लेकिन ये मृदु ऊतक के तुलना में थोड़ी सी लंबी है, ठीक है, और ये मोटी है, केंद्रक होने की वजह से ये सक्रिय है और ये मृदु ऊतक की तुलना में थोड़ी ज्यादा मजबूती प्रदान करती
जी। जी।
जी।
है। ये वाले जो कोशिकाएँ हैं ये जी समझ में आएगा।
चित्र के द्वारा बच्चों को समझाएँगे तो काफी अच्छे से उनको समझ में आएगा।
हाँ, जैसे हमने मृदु ऊतक में बच्चों को बताया कि ये कहाँ पाई जाती हैं, चूंकि ये मृदु है, कोमल है, तो पौधे के कोमल भागों में पाई जाती है, लेकिन ये मृदु ऊतक के तुलना में थोड़ी सी ज्यादा मजबूत है, तो ये तनों में पाई जाती है।
कोमल भाग में पाई जाती है।
अब हमने उनको लिखवाना है तो स्थूल कोण ऊतक के कुछ गुण लिखवा दिए। स्थूल कोण ऊतक कोलेनकाइमा, कोशिकाएं अपेक्षाकृत लंबी होती हैं, जैसा
अपेक्षाकृत
जी मैडम, क्लियर हो
चित्र
मतलब मृद ऊतक की अपेक्षा लंबी होती है।
गया।
लंबी होती है, जी हाँ।
हाँ,
अंतराकोश की स्थान अनुपस्थित होते हैं।
जी मैडम,
ये क्यों अनुपस्थित है? क्योंकि उनमें जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल ठीक, हाँ जी हाँ, चित्र देख के वो पता
क्योंकि इनमें कोशिका भित्ति मोटी होती है। सेलुलोज और पैक्टिन की जो परत है वो बच्चों को स्पष्ट करा देंगे कि
पता चल
तो
स्पष्ट हो जाता है।
जाएगा।
स्वयं ही स्पष्ट है।
हम्म।
इसमें पैक्टिन सहित सेल्यूलोज का जमाव होता है, ठीक है, ये रासायनिक पदार्थ है, भोज्य पदार्थ है।
जमा होता है कोशिका भित्ति के किनारे।
फिर है कोशिकाएं जीवित होती हैं, इसमें बहुत कम मात्रा में भोजन जमा हो पाता है। ये स्पष्ट है कि स्थूल कोण ऊतक है, लेकिन भोज्य पदार्थ कम
हाँ,
कम जमा
कम मात्रा में जमा
मात्रा में।
जमा
हो पाता है।
ये बच्चों को बिल्कुल दोनों बातें स्पष्ट करिए कि भोज्य पदार्थ और रासायनिक पदार्थ दोनों अलग-अलग चीजें हैं। मृदु ऊतक में भोज्य पदार्थ ज्यादा जमा है, स्थूल कोण ऊतक में भोज्य पदार्थ कम है, लेकिन
कम मात्रा में जमा होता है।
रासायनिक पदार्थ है।
रासायनिक पदार्थ अधिक।
पदार्थ अधिक है।
बिल्कुल ठीक। कोशिकाएं जीवित होती हैं, इसमें बहुत कम मात्रा में भोजन जमा हो पाता है, बच्चों को स्पष्ट हो जाएगा जी।
करा दिया। जी मैम।
कोशिकाएं मजबूत होती हैं, तनन क्षमता उत्पन्न करती हैं।
मैम ये तनन क्षमता को कैसे स्पष्ट करेंगे बच्चों को?
हाँ जी बिल्कुल, एक ये नया शब्द है बच्चों के लिए, तनन क्षमता। तना बच्चे जानते हैं कि जड़ जमीन के नीचे रहती है, तना जो है
तना ज़मीन के ऊपर होता
ऊपर रहता है।
ऊपर रहता है और पेड़ को सीधा खड़ा रखने के लिए
है, ये बच्चे जानते हैं।
हम्म।
तना ही मजबूती प्रदान करता है।
प्रदान करता है।
पत्तियां कोमल है, उनकी टहनियां कोमल है, लेकिन तना मजबूती, तो वही शब्द है तनन क्षमता।
क्षमता।
जो भी शब्द इस तरह के कठिन शब्द हैं उनको उसी समय आप जरूर स्पष्ट करिए, ठीक है।
जी।
तनन क्षमता, यहाँ पर कौन से ऊतक पाए जाते हैं? ये स्थूल कोण
स्थूल कोण ऊतक
स्थूल कोण ऊतक पाए जाते हैं।
ऊतक। तो अब हम उनको स्थूल कोण ऊतक भी स्पष्ट रूप से समझा सकते हैं और बच्चों को समझ में आ जाएगा।
समझा जी मैडम, बहुत अच्छे से हो गया
तीस, हाँ
बहुत अच्छे से समझाया मतलब चित्र के द्वारा और जो उसकी टिप्पणी है उसको स्पष्ट करके बच्चों को
है समझ में।
बिल्कुल ठीक, और बता सकते हैं, समझा सकते।
हम कायदे से स्थूल कोण ऊतक के बारे में बता सकते हैं और समझा भी सकते हैं।
और जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं तो पुराना जो हमने पढ़ाया है, जैसे मृदु ऊतक पढ़ा दिया, स्थूल कोण ऊतक पढ़ा, उससे भी हम उसकी तुलना करते जाइए, जिससे बच्चे पहले वाले ऊतक से ये समझते जाएं कि उसमें क्या कम था, इसमें क्या अधिक।
इसमें क्या ज़्यादा है?
अच्छा हाँ।
तीसरा और आखिरी ऊतक है हमारा दृढ़ ऊतक। दृढ़ ऊतक आप इसमें देखिए, चित्र देखिए तो इसमें आपको कोशिकाएं दिखाई पड़ रही हैं।
जी।
बच्चे से आप पूछेंगे तो बच्चे स्पष्ट रूप से आपको बता देंगे किस तरह की कोशिकाएं दिख रही हैं।
ये दोनों सिरे पर नुकीली कुछ
जी जी हाँ, दोनों सिरों पर नुकीली। इसके पहले वाली हमारे जो चित्र था उसमें कैसी कोशिकाएं थी?
वो वो अंडाकार कोशिकाएँ थी।
अंडाकार थी।
अंडाकार थी। तो बच्चे भी आपको बताएंगे और उनको ये इस बात स्पष्ट होगा कि पहले वाले जो हमारे ऊतक थे अंडाकार थे, गोल थे, स्थूलकाय थे, जबकि ये
इसमें इसमें बच्चे बता देंगे कि ये बहुभुजी है क्यों है इस
जी हाँ बिल्कुल बहुभुजी है, अंडाकार नहीं है, गोल भी नहीं है। ये कैसी है? बहुभुजी है।
जी।
जी।
ये इनकी अनुप्रस्थ काट है। अनुप्रस्थ काट से अगर देखते हैं तो ये चित्र हमको दिखाई पड़ता है। अगर हम इनकी लंब काट देखते हैं, बच्चों को आप बताएं किताब में नहीं है, लेकिन लंब काट अगर हम देखते हैं तो ये दोनों ओर से नुकीली है और ये कोशिकाएं कैसी हैं?
बहुभुजी हैं।
बहुभुजी लंबी है,
जी
लंबी हैं।
हाँ नुकीली है और
लंबी है।
लंबी भी है।
लंबी। इसमें आप एक चीज और देख रहे हैं कि अभी तक हमने जो दोनों ऊतक देखे उनमें केंद्रक था।
हम्म।
जी मैडम, बच्चों से प्रश्न भी कर सकते हैं कि बताओ कि इनमें क्या चीज़ अनुपस्थित है, तो बच्चे बताएँगे कि इसमें केंद्रक नहीं है।
बिल्कुल ठीक प्रश्न। बच्चे बताएंगे कि इसमें कि इसमें केंद्रक नहीं है।
जी मैडम, अगर बच्चे भी अगर हम बच्चों से पूछ लेंगे कि इसमें क्या नहीं दिख रहा है तुमको तो बच्चे भी बता सकते हैं कि मैडम इसमें केंद्रक नहीं है।
जी। केंद्रक नहीं है। और जी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
केंद्रक अगर नहीं होगा तो कोशिकाएँ निष्क्रिय हो जाएँगी। जैसा कि मृत हो जाएँगी। बच्चों को बच्चों को बता सकते हैं कि कोशिकाएँ ये निष्क्रिय हैं, मृत हैं।
तो उन हाँ जी जी, मृत कोशिकाएँ हैं। तो इनमें बिल्कुल बच्चों को स्पष्ट होगा कि ना तो इनमें केंद्रक है, ना अंतरा कोशिकीय अवकाश खाली स्थान है, और ना ही इनमें देखिए कहीं कोई जमाव है,
स्थान है।
हम्म।
किसी भी तरह का कोई जमाव नहीं है, जैसा कि हमने स्थूल कोण में पढ़ा, ना इनमें भोजन संचित है। इनमें दृढ़ ऊतक है, इनमें एक होता है लिग्निन, वो हम बच्चों को बता देंगे मौखिक रूप से ही।
तो मैम ये
लिग्निन की वजह से ये दृढ़ होते हैं,
हाँ मतलब दृढ़ जो इनका दृढ़
जी।
दृढ़ता जो आती है, मजबूती आती है।
हाँ वो वो लिग्निन के कारण होती है।
जी हाँ, हाँ जी हाँ, बिल्कुल ठीक है।
ये बच्चों को इस मतलब बताना थोड़ा सही मतलब
और जैसे कि हमने बताया कि मृदु ऊतक कहाँ पाए जाते हैं, कोमल जगहों में, स्थूल कोण ऊतक पाए जाते हैं हमारे तने में, तो हम इनकी भी बताएँगे कि ये किन स्थानों पर पाए जाते हैं।
तनु में।
आपने देखा होगा बच्चों को आप जूट और पटसन है, कपास है, बीज है, ये बच्चों से मंगवाएँ, उनको हाथ से खुलवा के दिखवाएँ, उनको छू के देखें।
छू के उन्हें पता चलेगा कि ये
हाँ,
कि ये काफ़ी दृढ़ है, मज़बूत है।
दृढ़ है, कठोर है।
काफी कठोर है। और हम बताएँगे कि इन्हीं में ये दृढ़ ऊतक पाए जाते हैं। यांत्रिक मजबूत, एक शब्द है इनमें यांत्रिक, कि यांत्रिक मजबूती कितने मजबूत है ये। हमारे मृदु ऊतक कोमल थे, उसके बाद स्थूल कोण ऊतक थोड़े उनसे ज्यादा मजबूत हुए जो तनों में पाए गए।
थोड़े से मज़बूत।
दृढ़ ऊतक हमारे सबसे ज्यादा मजबूत और उनको जी आप जी जी
मैं जो इसमें कोशिकाएँ जो मृत होती हैं, वो एक प्रकार से जल संवहन का कार्य भी करती हैं।
जी हाँ, बिल्कुल ठीक कहा, ये बिल्कुल करा सकते हैं।
ये बच्चों को स्पष्ट करा सकते हैं।
बच्चों को जो भी उससे संबंधित चीज़ है, जो बच्चों के मन में कोई विचार आता है, मस्तिष्क में कोई प्रश्न आता है, उसको आप जरूर स्पष्ट करें, जिससे कि बच्चे जो भी चीज़ सीखें रुचिपूर्ण ढंग से सीखें और हमेशा उसको याद रखें। जब हमने स्थूल दृढ़ ऊतक का चित्र के बाद उनको उसके बारे में कुछ लिखा कर भी देते हैं, जैसे दृढ़ ऊतक या स्क्लेरेन्काइमा। हिंदी के साथ अंग्रेजी शब्द को अवश्य लिखते चलिए, जिससे उनको बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि इसको हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं। कोशिकाएँ लंबी सक्रिय दोनों सिरों पर नुकीली होती है, जैसा कि बताया,
क्लियर हो गया मैम, स्पष्ट हो गया वो।
बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि वो लंबी भी है किसकी तुलना में, जो हमारे
जो दृढ़ ऊतक और जो मृत ऊतक और स्थूल कोण
स्थूल कोण ऊतक और
और स्थूल कोण ऊतक के।
ऊतक हैं, उनकी अपेक्षा ये नुकीली और लंबी होती हैं।
जी हाँ, बिल्कुल ठीक। कोशिकाएँ मृत होती हैं क्योंकि इनमें केंद्रक
उनमें केंद्रक नहीं पाया जाता।
केंद्रक नहीं पाया जाता।
नहीं पाया जाता। आप बच्चों को बिल्कुल केंद्रक से ही बताएँ कि यदि केंद्रक पाया जाता है तो वो हमारी सक्रिय है और
तो सक्रिय होती हैं,
हम्म।
जीवित है, और यदि केंद्रक नहीं है तो वो मृत होती
जीवित होती हैं। मृत।
मृत हो जाएँगी।
है। जल संवहन का कार्य करती है। जैसे हमने मृदु ऊतक का बताया कि वो कोमल है, स्थूल कोण को बताया कि वो तने की क्षमता प्रदान करती है, तनन क्षमता देती है, इसी प्रकार ये वाली कोशिकाएँ जो जल संवहन का कार्य भी करती है।
करती हैं।
तीसरा और आखिरी है कि कोशिकाएँ पौधों को यांत्रिक शक्ति प्रदान करती है। ये हमारा जो दृढ़ ऊतक है, ये मजबूती पर, जैसे आप अभी बता रहे थे कि वो जूट है, उसको बच्चों से खिंचवा के देखें, पत्ती को तोड़वा के देखें। ये आप एक कार्य करवा सकते हैं कक्षा के अंदर कि पत्ती लें, तने लें और जूट के रेशे ले लीजिए, फिर बच्चों के छोटे छोटे ग्रुप बना दीजिए, कुछ बच्चों को पौधे की पत्तियाँ दीजिए, कुछ को आप तने दीजिए, कुछ को आप
जूट या
बीज दे दें।
बेस दे दें।
बीज दे दें।
हाँ हाँ। और जो कपास वाला होता है वो आसानी से उपलब्ध है, वो दे दीजिए।
तो बीज से हाँ। जी हम्म।
पत्तियाँ बच्चे तोड़ के देखेंगे तो वो स्वयं करके देखने वाली प्रक्रिया है, वो कैसे उनको पता चले
हाँ। प्रैक्टिकली मतलब प्रयोग द्वारा हो जाएगा तो उनको काफ़ी स्पष्ट हो जाएगा कि दृढ़ ऊतक को किस प्रकार से उनको समझ में आ जाएगा उस।
जी। कि समझ, यदि वो पत्तियाँ तोड़ते हैं तो आसानी से टूटती हैं, अगर हम तने तोड़ते हैं तो वो उनमें थोड़ी सी अधिक हाँ कठोर, और जबकि जब हम जूट
थोड़ी सी कठोरता होती है, थोड़ी सी।
बीज वगैरह या कपास को वो दे देते हैं तो वो थोड़ा ज़्यादा कठिनाई होती है तो उनकी समझ में आता है कि ऊतक को किस प्रकार से समझा जाए।
के बीज, जी हाँ बिल्कुल ठीक है, ज़्यादा उनमें बिल्कुल ठीक।
उनकी
वैसे ये नाम से भी स्पष्ट है मैडम कि मृदु ऊतक, स्थूल का कोण ऊतक और दृढ़ ऊतक, ये जैसे आप समझा रही हैं उसके नाम से भी स्पष्ट होता जा रहा है, तो बच्चे आराम से उसको समझ सकते हैं।
और एक जी। जी हाँ हाँ, और बच्चों को नाम से भी ये बता सकते हैं। मृदु मीन्स हम लोग कोमल है, पत्तियों में पाया जाता है।
कोमल,
स्थूल कोण ऊतक है, वो थोड़ा सा स्थूल का है, मोटा है, तनों में पाया जाता है।
मोटा थोड़ा सा।
दृढ़ ऊतक, दृढ़ का मतलब दृढ़ता से है, मजबूत है, तो वो हमारे जैसे जूट है या कप, उसके कपास के जो
मज़बूत मज़बूत थोड़ा।
बीज बीज की जो कठोर कवच।
हाँ बीज है, इनमें पाया जाता है, वो हमारे थोड़े से कठोर है।
आज आपने हमें ऊतक और ऊतकों के प्रकार और उनकी संरचना के बारे में जो जानकारी दी है वो बहुत ही रोचक और चित्र के माध्यम से जो आपने हम बताया कि बच्चों को इस तरीके से बताना है वो बहुत ही रोचक थी और इससे हम अपने विद्यालयों में जाके बच्चों को अच्छे से बता सकते हैं।
जी
आपने जो आज स्थूल मृद ऊतक, स्थूल कोण ऊतक और दृढ़ ऊतक के बारे में विस्तृत जानकारी दी, इससे हम अपने विद्यालय में बच्चों को अच्छे से समझा सकेंगे और उसका विस्तार पूर्वक उनको वर्णन करके चित्र के माध्यम से बता सकेंगे ताकि वो रुचिपूर्वक अपने अध्ययन को कर सकें।
जी जी कर सकते। ये अगर हम लोग, आप लोग बच्चों को इस प्रकार पढ़ाएँगे तो निश्चित रूप से ही बच्चे इस पाठ को बहुत ही भली भांति समझ सके।
जी।
उनकी संरचना, उनके कार्य, उन तीनों ऊतकों में जो अंतर था वो स्पष्ट रूप से समझ सकेंगे और उस पाठ में रुचि भी लेंगे और उनको जीवन पर्यंत ये चीज बिल्कुल ही समझ आएगी और उस पाठ को अच्छी तरह से तैयार कर सकेंगे। आज हम लोगों ने विज्ञान के पाठ JEEVON KI SANRACHNA को चर्चा द्वारा स्पष्ट किया। आशा है कि आप लोगों को भी इस पाठ को अच्छी तरह से बच्चों को समझाने में मदद मिलेगी। अगली बार हम लोग विज्ञान के किसी अन्य पाठ को यहाँ पर स्पष्ट करेंगे और उसमें चर्चा करेंगे।